Hello and welcome to my YouTube channel Universal Learning Hub. तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं revolt of 1857। जी हाँ, आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक बनता है इंडियन मॉडर्न हिस्ट्री से, और जो freedom struggle of India है वहाँ का पहला टॉपिक जो है वो है revolt of 1857। जी हाँ, जो freedom struggle India का हुआ था वो स्टार्ट जो है इसी रिवोल्ट के साथ ही हुआ था। तो ये जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो इस वीडियो में हम क्या करने वाले हैं कि ये सारे जो चीज़ें इसमें आती है जो वो हम सारी चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, क्योंकि कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में आए इस टॉपिक से, revolt of 1857 से, तो आपसे वो मिस नहीं होगा, इतनी मेरी गारंटी है, क्योंकि मैंने तमाम जो है इम्पोर्टेंट फैक्ट्स सारे इस वीडियो में इंक्लूड किए हैं। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करेंगे। उससे पहले अगर आप इस चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हो, जो कि मेरी चैनल है universal learning hub, तो आप यहाँ पे इस मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आने वाले टाइम में जो मैं कंटेंट आपके साथ शेयर कर करूँगा तो उसकी जो इन्फॉर्मेशन है वो सबसे पहले आप तक पहुँचे और आप उससे जो है फ़ायदा उठा सके। तो चलिए स्टार्ट करेंगे हम। सबसे पहले क्या है हमारे पास, वो है Background. जी हाँ, सबसे पहले हमें पढ़ना है Background क्या था इस रिवोल्ट का, ये रिवोल्ट स्टार्ट क्यों हुई। जैसा कि आपको पता है कि बैटल ऑफ प्लेसी जो हुई थी 1757 में, उसके बाद जो है ब्रिटिश पावर जो है वो इंडिया में बहुत ही बढ़ गए थे इस बैटल ऑफ प्लेसी के बाद। तो ब्रिटिश ने क्या स्टार्ट किया, ब्रिटिश ने बहुत ही कॉम्प्रहेंसिव पॉलिसीज़ बनाई और उसके साथ साथ जो है उन्होंने एक्सप्लॉयटेशन स्टार्ट किया, यानी इंडिया में जो प्रोड्यूस हो रहा था उसको वो यहाँ से जो है ब्रिटिश ले यानी इंग्लैंड ले जाते थे, तो उससे जो है इकोनॉमिक एक्सप्लॉयटेशन हुई इंडिया की। और उसके साथ साथ जो एडमिनिस्ट्रेटिव इनोवेशन किए उन्होंने टाइम टू टाइम, उससे जो है एक बहुत बड़ा इफेक्ट पड़ा इंडिया की ओवरऑल पॉपुलेशन पे। उसके साथ साथ जो था कि ब्रिटिश सिस्टम का जो सिपाहीज़ यानी जो सोल्जर्स थे इंडिया के ब्रिटिश सिस्टम के अंडर, तो उनके साथ जो उन्होंने बर्ताव किया था तो वो भी एक कारण बना revolt of 1857 का। तो इसके साथ साथ जो ज़मींदार को जो और पीजेंट्स हो या ट्रेडर्स हो, आर्टिजन्स हो, पंडित्स और मौलवीज़ हो, इन सब के साथ जो ब्रिटिश ने सलूक किया, तो उसके बाद क्या हुआ कि revolt of 1857 की जो है स्टार्ट हो गई। क्योंकि इसके बाद क्या हुआ, जब ये सारी चीज़ें ब्रिटिश करता है तो जो है ऑटोमेटिकली एक एंगर पैदा हुआ हर एक इस सेक्शन में जिनको एक्सप्लॉइट किया गया, जिनको या जिनको कोई भी किसी तरह का इफेक्ट पड़ा ब्रिटिश पॉलिसी से, तो उनके अंदर जो है एक एंगर जो है वो आ गया था। लेकिन इसका स्टार्ट कहाँ से हुआ वो हम आगे देखेंगे इन डिटेल। तो अगर हम आगे बात करेंगे तो काज क्या थे रिवोल्ट के? ये रिवोल्ट हुआ तो हुआ क्या? सबसे पहला था इकोनॉमिक काज, दूसरा था पॉलिटिकल काज, तीसरा था एडमिनिस्ट्रेटिव काज, चौथा जो है वो है सोशो रिलीजियस कॉज, फिफ्थ है आउटसाइड इवेंट्स और सिक्स्थ है वो है डिसकंटेंट अमंग सिपाहीज। ये सारे जो causes है वो हम डिटेल में पढ़ेंगे। तो चलिए देखते हैं हम पहले इकोनॉमिक काज। इकोनॉमिक काज में क्या था? इकोनॉमिक काज का जो डायरेक्ट इम्पैक्ट पड़ा वो पड़ा पीजेंट्स पे, आर्टिजन्स पे पड़ा और इंडिया के ट्रेडर्स और मर्चेंट जो थे उन पे भी जो इकोनॉमिक था, इकोनॉमिक काज वो उन पे पड़ा और उसके साथ साथ ज़मींदार जो थे उन पे भी जो इकोनॉमिक काज था उसके Effects पड़े और उसके बाद जो है ये इकोनॉमिक काज जो है रिवोल्ट का एक काज बन गया। तो कैसे ये इकोनॉमिक काज पड़ा वो हम देखते हैं। सबसे पहले जो पीजेंट्स थे यानी जो मजदूर तबका था इंडिया का, आप यहाँ पे इमेज में भी देख सकते हैं, तो उनको क्या किया गया कि ब्रिटिश ने जो है हैवी टैक्सेशन सिस्टम इंट्रोड्यूस किया और जो नए अनपॉपुलर रेवेन्यू सेटलमेंट स्टार्ट किए, जो कि हमारे जो इंडिया के किसान थे तो उनको जो है उस सब का कोई भी जो है नॉलेज नहीं था कि ब्रिटिश कर क्या रहा है। तो हैवी टैक्सेशन से क्या होता है, जो पीजेंट्स है उनको क्या है कि उनको लोन्स लेने पड़े, जो कि मनी लेंडर्स थे उनसे जो है उनको लोन लेना पड़ा। लोन क्यों लेना पड़ा? क्योंकि आपको पता है उस वक्त जो प्रोड्यूस था वो उतना ज़्यादा नहीं था और जब उनको टैक्स देना पड़ता था तो उसका जो पैसा था टैक्स का, जब वो अफोर्ड नहीं कर पाते थे तो उन, उनको जो फिर क्या करना पड़ा, लोन लेना पड़ा जो मनी लेंडर्स है उनसे। उसके बाद क्या होता है, जो ये मनी लेंडर्स है या ट्रेडर्स है जो उन्होंने लोन दिया है कॉमन पीपल को, वो क्या हुए, उन्होंने जो फिर उसके बाद उनके जो पीजेंट्स थे उनके जो लैंड थे उस पर कब्ज़ा किया और वो जो है लैंडलॉर्ड बन गए, खुद लैंडलॉर्ड बन गए, क्योंकि पीजेंट्स के पास फिर वो लोन जो है वापस पे करने का जो है कोई भी मतलब सोर्स नहीं था। तो इसके बाद क्या हुआ, जो मनी लेंडर्स है जिन्होंने ये कर्जा दिया था वो खुद लैंडलॉर्ड्स बन गए। तो इससे जो है पीजेंट्स में एक एंगर जो है वो बढ़ा। फिर क्या हुआ, आर्टिजन्स क्लास। जी हाँ, इंडिया में जो आर्टिजन्स थे जो कि बहुत सारे आर्ट्स के साथ जो एसोसिएटेड थे, तो ब्रिटिश क्या थी, ब्रिटिश ने पॉलिसीज लाई जिससे जो इंडिया का हैंडीक्राफ्ट है उसको डिस्करेज डिस्क यानी डिस्करेज किया गया और ब्रिटिश ने जो है अपने गुड्स जो कि वो ब्रिटिश से ला रहे थे उनको प्रमोट किया ज़्यादा से ज़्यादा और इंडिया के हैंडीक्राफ्ट्स को जो है वो डिस्करेज किया। इससे क्या हुआ, जो इंडिया के स्किल्ड थे, स्किल्ड इंडियंस थे, उनको क्या किया गया, उनको फोर्स किया गया कि वो कुछ दूसरे एम्प्लॉयमेंट के अपॉर्चुनिटीज़ देखें, क्योंकि उनका जो हैंडीक्राफ्ट है वो ब्रिटिश पॉलिसी की तरह की वजह से जो है बहुत ही मुतासर हो गया था। तो दूसरा जो उनको अल्टरनेट सोर्स ढूंढना था एम्प्लॉयमेंट का, वो वहाँ पे था ही नहीं। तो उन, उसमें क्या हुआ कि उनको जो है डेफिनेटली आर्टिजन्स को जब फिर कोई इनकम ही नहीं हुई तो उनके अंदर भी जो है एंगर जो है अगेंस्ट ब्रिटिश के ब्रिटिश के ख़िलाफ़ एक एंगर उनके अंदर भी बढ़ गया। फिर क्या था, एक और तबका था, वो था Indian traders and merchant class. तो इंडियन ट्रेडर्स और मर्चेंट क्लास के साथ क्या हुआ, ब्रिटिश ने जो है हाई टैरिफ्स या हाई टैरिफ ड्यूटीज़ जो है इंडियन मेड गुड्स पे लगाए। यानी जो इंडिया के ट्रेडर्स जो है ट्रेड करते थे दूसरे मुल्कों के साथ, तो जब वो अपना सामान लाते थे तो उस पर जो ब्रिटिश ने है हाई टैरिफ ड्यूटीज़ लगाई, जिससे जो है ट्रेडर्स को बहुत ज़्यादा जो पैसा है in the form of tariff वो भरना पड़ता था। और उसके साथ साथ क्या था, जो ब्रिटिश खुद ब्रिटिश गुड्स लाते थे उनको जो है उन्होंने काफ़ी कम टैरिफ रखा। तो उससे क्या हुआ, जब टैरिफ ज़्यादा था इंडियन जो इंडियन ट्रेडर्स के गुड्स पे, तो वो जो गुड्स है वो ऑटोमेटिकली जो है आप देख सकते हैं उनका प्राइस भी ज़्यादा होगा। और जो ब्रिटिश गुड्स है उन पर टैरिफ कम था तो उनका प्राइस भी कम था। उससे क्या हुआ, इंडिया जो है उन्होंने मूव किया ब्रिटिश गुड्स की तरफ, और जो इंडियन ट्रेडर्स के गुड्स थे उनको जो है डेफिनेटली बहुत ज़्यादा नुकसान पड़ा। उसके साथ क्या हुआ कि जो इंडिया के ट्रेडर्स थे तो उनमें भी एक एंगर आया अगेंस्ट ब्रिटिश। नेक्स्ट तबका था वो था ज़मींदार। आपको पता है इंडिया में ज़मींदार जो है वो बहुत ही अच्छा तबका माना जाता था फ्रॉम ट्रेडिशन में, ट्रेडिशनली, और वो जो है लैंडलॉर्ड्स थे। तो उनके क्या, उनके साथ क्या किया गया, जो पावर था ज़मींदार्स का उसको जो है रिड्यूस किया गया। और ज़मींदार से कहा गया कि आप जो इतने सारे ज़मीन पे कब्ज़ा करते हैं वो आप किस हक से करते हैं, यानी उनको जो वहाँ पे ब्रिटिश ने रीज़न बताया वो बताया क्यू वारंटो, यानी किस अथॉरिटी से जो है आप इस ज़मीन पे, इतनी ज़मीन पे कब्ज़ा किए हुए हैं। तो ये जो है ब्रिटिशर्स ने ज़मींदार्स के जो पावर्स है उसको रिड्यूस किया। तो उसके साथ साथ क्या हुआ, जब पावर्स रिड्यूस हुए ज़मींदार्स के तो उनका स्टेटस जो था विलेज लेवल पे तो वो भी कम होने लगा। तो उसके बाद क्या है, ज़मींदार जो थे उनको अंदर भी जो है ब्रिटिश के ख़िलाफ़ एक ऑटोमेटिकली एक एंगर पैदा हुआ। तो उसके बाद नेक्स्ट हम देखेंगे, हमने पहले पढ़ा है अब इकोनॉमिक काज, तो उसके बाद पॉलिटिकल काज और देखेंगे। तो पॉलिटिकल काज में जो मेजर चीज़ था वो था ब्रिटिश की पॉलिसीज़, जैसे कि इफेक्टिव कंट्रोल था, यानी ब्रिटिश ने जो है सारे इंडिया पे, मतलब नॉट सारे इंडिया पे नहीं, लेकिन जो मेजर पार्ट था इंडिया का उस टाइम उस पर जो है अपना कंट्रोल जो है पूरी तरह से बनाया था। उसके साथ साथ जो है ब्रिटिश की एक और policy subsidiary alliance. Subsidiary alliance से क्या हुआ कि जो राजा महाराजा थे कुछ पार्ट्स के कुछ, तो उनके साथ जो क्या था ब्रिटिशर्स एक अलायंस बनाते थे, तो उससे जो है उनको उस एरिया को भी जो है अपने अंडर ही लाने की कोशिश कर रहे थे। और उसके साथ साथ क्या था, doctrine of lapse. Doctrine of lapse का मतलब ये था कि जहाँ पे प्रिंसली रूल था, जब वहाँ पे जो प्रिंस, जो लास्ट प्रिंस था, जब उसकी डेथ हो जाती थी तो उसके बाद जो उसके हेयर्स थे, यानी उसके जो आगा का आगे का वंश होता था, तो उसको उनको जो है फिर उस जगह की अथॉरिटी नहीं दी जाती थी और वो जो स्टेट था या एरिया होता था तो उसको जो है ब्रिटिश अपने कब्ज़े में ले जाती थी। तो डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स से क्या हुआ, इन जो स्टेट्स थे जिस पे ब्रिटिश ने डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स की वजह से जो है कंट्रोल किया, तो उसमें था सतपुरा जिसमें 1848 में कब्ज़ा किया ब्रिटिश ने। उसके साथ साथ था जैतपुर और संबलपुर, उसमें जो कब्ज़ा किया ब्रिटिश ने वो किया 1849। उसके बाद भगत, उसमें ब्रिटिश का कंट्रोल बना 1850 में, उदयपुर में 1852, झांसी में 1853 और नागपुर में 1854। यानी जब इतनी सारी जगहों पे British doctrine of lapse use करके उनको अपने अंडर ले जाते हैं तो वहाँ के जो एक्चुअल वहाँ पे हेयर्स जो थे जिनको उस स्टेट का एक्चुअली मिलना चाहिए था हक रूल करने का, उनसे वो छीना जाए छीना गया। तो उसके बाद क्या हुआ, उनके अंदर भी जो है ब्रिटिशर्स के ख़िलाफ़ जो है ब्रिटिशर्स के ख़िलाफ़ एक एंगर पैदा हुआ। उसके बाद अगर हम आगे बात करें एडमिनिस्ट्रेटिव काज क्या था। Administrative cause as it is जो कि आज भी चल रहा है हमारी कंट्री में, वो था करप्शन, जो कि कंपनी का एडमिनिस्ट्रेशन था उस वक्त। तो जो वहाँ पे था बहुत ही करप्शन चल रहा था, स्पेशली जो पुलिस था और जो बाकी ऑफिशल्स थे तो वहाँ पे जो है वो करप्ट हो गए थे। तो वो अपना काम जो है लॉयल्टी के साथ नहीं कर रहे थे इंडियंस के लिए। तो डेफिनेटली इससे भी जो है इंडिया का बहुत सारा तबका जो है मुतासिर हुआ और उनके अंदर भी जो है ब्रिटिशर्स के ख़िलाफ़ जो है एक एंगर पैदा हुआ। जब ब्रिटिशर्स की जो मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ, उस वक्त जो ब्रिटिशर्स थे वो थे ईस्ट इंडियन कंपनी के नाम पे ही थे वो इस उस वक्त भी, लेकिन थे तो वो ब्रिटिशर्स ही एक्चुअली। उसके बाद क्या हुआ, सोशल रिलीजियस काज क्या थे जिससे जो है रिवोल्ट स्टार्ट हुआ। सबसे पहले जो कृष्ण क्रिश्चियन मिशनरीज थी ईस्ट इंडियन कंपनी की, तो वो क्या थे, वो इंडिया में आके उनने क्या स्टार्ट किया, उन्होंने इंडिया में आके क्रिश्चियन क्रिश्चियन मिशनरीज के मिशन चलाए जिससे वो लोगों को कन्वर्ट करते थे टू बिकेम क्रिश्चियंस। दूसरा जो था एबोलिशन ऑफ सती, जो कि 1929 में किया गया। और आप प्रेजेंट पर्सपेक्टिव से देखें तो एक अच्छा काम माना जाता है और एक अच्छा काम था भी जो कि सती था, जिसमें जो अगर किसी औरत का जो हस्बैंड था उसकी डेथ हो जाती थी तो उस औरत को फिर उसी के साथ जलाया जाता था। तो एक अच्छा स्टेप था, लेकिन जो ऑर्थोडॉक्स उस वक्त हिंदूज़ थे तो उनको जो है इससे आपत्ति थी, तो उनके अंदर जो है ये एबोलिशन ऑफ सती जो थी वो उनके लिहाज से गलत काम किया था। दूसरा एक और पॉइंट था, वो था विडो रीमैरिज एक्ट, जो कि 1856 में पास हुआ था। उससे क्या हुआ था, जो विडो है वो उनको जो है फिर से जो है वो फिर मैरिज कर सकती थी। जब उनके कोई हस्बैंड जो है वो डेथ हो जाता था तो उसके बाद उनको फिर से मैरिज करने की जो है परमिशन दी गई थी इस एक्ट से। तो इस पर भी ऑर्थोडॉक्स जो रिलीजियस पीपल थे उनको आपत्ति थी। एक और चीज़ था, वो था वुमेंस एजुकेशन। डेफिनेटली एक अच्छा पॉइंट था, लेकिन इंडिया के ऑर्थोडॉक्स पीपल जो थे वो कहते थे कि वुमेन का है काम जो है वो एजुकेशन नहीं है, यानी वुमेंस को एजुकेशन हासिल नहीं करनी चाहिए थी, लेकिन ब्रिटिशर्स ने उनको एजुकेशन के सेक्टर में डाल दिया है। एक और चीज़ था, वो था tax on mosque and temple lands, यानी जहाँ पे मस्जिद थे और मंदिर थे उन उस जगह के जो ज़मीन थी उस पर भी टैक्स लगाया था ब्रिटिशर्स ने। एक और काज था, वो था रिलीजियस डिसेबिलिटीज़ एक्ट 1856। ये एक्ट क्या कहता था? ये कहता था कि अगर फादर की, फॉर एग्जांपल किसी का फादर हो और उसके बाद सन हो, और फादर हिंदू हो और सन फिर कन्वर्ट हो जाए मुस्लिम में, तो उसको जो है एज ए रूल अपने जो फादर है उसकी जायदाद पे कोई भी हक नहीं रहता था। लेकिन रिलीजियस डिसेबिलिटीज़ एक्ट के बाद जो है सन चाहे अपना रिलीजन जो है वो कन्वर्ट भी करे, फिर भी वो जो है वारिस होता है जो अपने उसके बाप की जो प्रॉपर्टी होती है उसका। तो ये भी जो था ऑर्थोडॉक्स लोगों के लिए अच्छी का अच्छा काम नहीं था। तो ये जो सारे फैक्टर्स थे तो इसमें जो है डिस्कम्फर्ट पैदा हुआ जो कि ऑर्थोडॉक्स ग्रुप्स थे उनमें, तो ये एक काज बना रिवोल्ट का। तो आउटसाइड इवेंट्स, यानी आउटसाइड क्या हो रहा था जो कि इस रिवोल्ट का काज बना। एक तरफ उसी टाइम पे आप देख सकते हैं 1838 और 1842 में जो फर्स्ट अफगान वार हुआ था, उसके बाद पंजाब वार्स हुए थे, यानी एंजलो एंग्लो सिख वार्स हुए थे 1855 टू 1849 तक, और जो क्रीमियन वार हुए थे 1854 टू 1856। तो इनमें क्या था, ब्रिटिश ने definitely at the end of the day British ने वहाँ पे जो है वो जीत गए थे, लेकिन ब्रिटिश को जो है बहुत ही ज़्यादा नुकसान वहाँ पे हुआ था। उसके बाद क्या हुआ था, जो इंडिया के लोग थे तो उनमें जो है थोड़ा सा बिलीफ आ गया था कि ब्रिटिश को ब्रिटिशर्स को जो है हराया जा सकता है। तो ये भी एक काज बना। तो आउटसाइड इवेंट्स यही थे। फिर जो ये एक काज था, लास्ट काज यहाँ पे यार हम देखेंगे तो ये इसकी हम बात करेंगे तो आपको पता है सिपोइज, क्योंकि ये रिवोल्ट जो है सिपाही से ही स्टार्ट हुआ था। फिर तो सिपाहीज में डिसकंटेंट कैसे पैदा हुआ? सबसे पहले सिपाहीज को जो है ब्रिटिश की पॉलिसीज़ कुछ ऐसी थी कि सिपाहीज को जो वो वियर करते थे, यानी माला लगाते थे या तावीज़ वाइज एटसेट्रा पहनते थे, तो उनको जो कहा गया कि आप ये नहीं लगा सकते, उस पर जो है रेस्ट्रिक्शन लगाई गई क्योंकि सिपाहीज को इसके लिए अलाउ नहीं किया गया। उसके बाद रिलीजियस में उस वक्त बिलीफ था हिंदू रिलीजियस में, रिलीजन में कि जो भी अपने मुल्क से बाहर गया तो उसने जो है अपना कास्ट जो है वो समझो गवा दिया। तो ये भी एक डिसकंटेंट था सिपाहीज़ में, क्योंकि सिपाहीज़ को, कुछ सिपाहीज़ को फिर ड्यूटी के लिए बाहर भी जाना जा, जाना पड़ता था दूसरे मुल्कों में। उसके बाद एक और फैक्टर जो था वो था जनरल सर्विस एनलिस्टमेंट और एक्ट जो निकाला था लॉर्ड कैनिंग ने 1856 में, उसमें लिखा गया था कि जो अब फ्यूचर रिक्रूटमेंट होगी बंगाल आर्मी में, वहाँ पे जो है एक अंडरटेकिंग पहले ही ली जाएगी कि वो जो वहाँ पे रिक्रूट रिक्रूटमेंट हो गए लोग, उनको कहीं भी जो है ड्यूटी के लिए भेजा जा सकता है। दूसरा काज था जो कि सिपाहीज़ के अंदर जिससे एक एंगर पैदा हुआ, वो था इनइक्वालिटीज़ इन इनोल्यूमेंट्स, यानी जो उनको तनख्वाह मिलता था उस वक्त, यानी सैलरी, उसमें भी जो है इनइक्वालिटी थी, उनको भी वो जो है एक ही जैसा नहीं मिलता था। एक और काज था वो था foreign service allowance would not be given when serving in Sindh and Punjab, यानी जो भी सिपाही सिंध और पंजाब में सर्व करता था उसको फॉरेन सर्विस अलाउंस जो है वो नहीं मिलता था, यानी एक्स्ट्रा जो उनको कुछ पैसे दिए थे फॉरेन सर्विस के लिए वो उन सिपाही को नहीं दिया गया जो कि सिंध और पंजाब में काम करते थे। और जो लास्ट जो सिपाहीज़ के अंदर जो एक और फैक्टर था जिसमें सिपाहीज़ के अंदर एक एंगर पैदा हुआ वो था एनेक्सेशन ऑफ अवध, यानी जब अवध को अपने कंट्रोल में लिया गया तो अवध क्या था, अवध के बहुत सारे सिपाही जो थे ब्रिटिश कंपनी में वो अवध से ही ताल्लुक़ रखते थे, तो उनको जो है डेफिनेटली <coughs> अच्छा फील नहीं हुआ जब अवध भी ब्रिटिश के कंट्रोल में चला गया, तो उससे भी जो है सिपाहीज़ के अंदर एक डिसकंटेंट पैदा हो गया। तो अभी तक हमने क्या क्या यहाँ पे किया है, तो Background पे हमने देखा और causes भी हमने जो है देखा है। तो ये जो है दो बड़े टॉपिक थे। तो वीडियो जो है वो बहुत ही बड़ा बनेगा और मैं ये सारा जो वीडियो है, एक जो सारा ये लेक्चर है एक ही वीडियो में कंप्लीट करूँगा। तो इसके लिए जो है मैं एक और वीडियो लाऊंगा, तो उसमें जो ये बाकी के बचे हुए पार्ट्स है वो हम पार्ट टू में कवर करेंगे, तो वो भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट होगा आपके लिए। तो डेफिनेटली आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया हो। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, इसको शेयर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं इस वीडियो के पार्ट सेकंड में, तब तक के लिए thank you and take care.